नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel UPPCL crackers के अंदर। आ, आ, मैंने जितना अभी तक पावर सिस्टम में पढ़ाया है वहाँ तक के जो जो एमसीक्यूज़ इस सीरीज़ में आते हैं वो हम डिस्कस करते जाएंगे, ठीक है। तो A C S R conductors मैंने प्लेलिस्ट में पढ़ाए थे, आप प्लेलिस्ट में जाएंगे वहाँ पे मिल जाएगा आपको टाइप्स ऑफ कंडक्टर्स में, ठीक है। अब हम एम सी क्यूज़ करने जा रहे हैं, ठीक है। एम सी क्यूज़ भी साथ में बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि थ्योरी मैंने समझा चुका हूँ तो एम सी क्यू आराम से समझ में आ जाएंगे। तो पहला एम सी क्यू देखिए, A C S R conductor have, यानी कि जो A C S R conductor होता है वो क्या होता है, ठीक है। Option A all option A में बोल रहा है all conductors are made of aluminium, सारे कंडक्टर एल्यूमिनियम से बने होते हैं, ये तो बिल्कुल गलत है, ठीक है। Outer conductor made of aluminium ये बिल्कुल सही है, बाहर के कंडक्टर्स बने होते हैं। Inner conductors are made of aluminium ये बिल्कुल गलत है। No conductor made of aluminium ये भी बिल्कुल गलत है, क्योंकि मैंने समझाया था ए सी एस आर में जो A C S R conductor होता है बेसिकली मैंने समझाया भी था कि जो A C S R conductor होता है, A C S R conductor होता है, उसमें जो सेंट्रल स्ट्रैंड होता है वो तो होता है स्टील का, ठीक है, और आउटर स्ट्रैंड्स जो होते हैं वो बने होते हैं एल्यूमिनियम के, ठीक है। किसके बने होते हैं? एल्यूमिनियम के, ठीक है। सेंट्रल स्ट्रैंड स्टील का और आउटर जो बाहरी स्ट्रैंड्स होते हैं, ठीक है, वो किसके बने होते हैं? एल्यूमिनियम के। तो ऑप्शन क्या आएगा? Outer conductors are made of aluminium, option B, ठीक है। Next, A C S R conductor having 70 aluminium conductor and steel and 6 steel conductor will be specified as. देखिए नाउ आजकल के लिए, आजकल जैसे क्वेश्चन बन रहे हैं यूपीपीसीएल में, ये क्वेश्चन है जो आ सकता है, ठीक है। ये बोल रहा है अगर 70 एल्यूमिनियम कंडक्टर हैं ए सी एस आर के और 6 स्टील कंडक्टर, तो इसको कैसे लिखा जाता है? देखिए ये जो एल्यूमिनियम लिखा हुआ है ना, 70 एल्यूमिनियम, ठीक है, ये ऊपर आएगा डिवाइडेड बाय जो स्टील कंडक्टर्स होते हैं वो नीचे, तो 70 डिवाइडेड बाय 6 यानी 70 बाय 70 बाय 6 लिखा जाता है इसको, ठीक है, 70 बाय 6 लिखा जाता है। स्टील हमेशा नीचे रहेगा, ठीक है, और एल्यूमिनियम का स्ट्रैंड ऊपर, ठीक है। तो ऑप्शन देखो 70 बाय 6, ए ऑप्शन सही है, ठीक है, ख़त्म हो गया काम। नेक्स्ट है, <clears throat> सॉरी, नेक्स्ट है minimum clearance of high voltage line from the ground across the street. तो याद रखना है जो एच वी लाइन होती है, रुको, जो एच वी लाइन होती है उसकी जो मिनिमम क्लियरेंस होती है वो 6 मीटर की होती है ग्राउंड से, ग्राउंड से ग्राउंड से जो अक्रॉस स्ट्रीट्स होती हैं, ठीक है, मान लो ये कोई एचवी लाइन जा रही है, तो ये जो ग्राउंड होता है नीचे, मान लो ये ग्राउंड है, इसके बीच का ये जो डिस्टेंस है ये सिक्स मीटर का होना चाहिए, ठीक है। ये हमारे पास जा रही है एचवी लाइन, ठीक है, ये एचवी लाइन है, जो ग्राउंड से डिस्टेंस है वो कितना होना चाहिए, सिक्स मीटर। तो C option is the correct answer. Okay next, ये अभी छोड़ दो, स्ट्रिंगिंग एफिशिएंसी पढ़ाऊंगा ना ये तब कराऊंगा, अभी पढ़ाई नहीं है, जो जो पढ़ाया है वो ये, हाँ एक ये purpose of guard ring in a transmission line. अभी जब स्ट्रिंगिंग एफिशिएंसी पढ़ाऊंगा ना, अभी तो मैंने सस्पेंशन टाइप इंसुलेटर पढ़ाया था, जब स्ट्रिंगिंग एफिशिएंसी पढ़ाऊंगा उसमें गार्ड रिंग का जिक्र होगा, अभी याद रख लेना। Purpose of guard ring in a transmission line, guard ring क्या करती है, ऑप्शन है reduce the earth capacitance of lowest unit, बिल्कुल सही है। जो अर्थ कैपेसिटेंस होती है लोएस्ट यूनिट की, जो लोएस्ट यूनिट की अर्थ कैपेसिटेंस होती है उसको रिड्यूस करती है गार्ड रिंग, ठीक है, तो ऑप्शन आ जाएगा ए, ठीक है। Next, current drawn by the line owing to corona loss, ठीक है, करंट जो ड्रॉ होता है कोरोना लॉस में लाइन के दरमियान वो क्या होता है, तो देखिए नॉन साइनोसोडियल होता है, ए ऑप्शन सही आएगा, याद रखना। जो करंट ड्रॉ होता है कोरोना में, कोरोना में जो करंट ड्रॉ होता है कोरोना में वो कैसा होता है, नॉन साइनोसोइडल, ठीक है, नॉन साइनोसोइडल होता है। नेक्स्ट है in context which statement is not true, कौन किसके इसके संदर्भ में कौन सी स्टेटमेंट ट्रू नहीं है, ठीक है। आजकल जो एग्जाम आ रहा है यूपीपीसीएल का वो किस तरीके से बन रहा है, उसमें not not वाले क्वेश्चंस बहुत देखने को मिल रहे हैं, ऐसे not true वाले, कैसे not true वाले, तो ये उसी टाइप का क्वेश्चन है कि स्टेटमेंट में कौन सा ट्रू नहीं है, ठीक है, कौन सा नहीं है, ध्यान से देखिए। पहला, corona is a voltage effect, दूसरा corona take place on short transmission line, corona is accompanied with power loss, corona attenuate, तो भाई कोरोना शॉर्ट transmission लाइन में कभी नहीं होता, ये गलत है, ठीक है। कोरोना एक वोल्टेज इफेक्ट है, बिल्कुल सही, क्यों, वोल्टेज बढ़ती है, वोल्टेज अगर, वोल्टेज अगर, वोल्टेज अगर ग्रेटर देन थर्टी केवी पर सेंटीमीटर होती है तो कोरोना होता है, ठीक है, लाइन में, तो वोल्टेज इफेक्ट तो है, बिल्कुल सही, ठीक है। पावर लॉस भी होता है, लाइटनिंग सर्जिस भी होता है, लेकिन शॉर्ट transmission लाइन में नहीं होता, लॉन्ग में होता है, ठीक है।
ठीक है, तो बी ऑप्शन राइट, ठीक है। नेक्स्ट है when an alternating current flows through a conductor, जब भी एसी करंट किसी कंडक्टर पे फ्लो करता है, मान लो ये कोई एसी, एसी का कंडक्टर है, ठीक है, इसके थ्रू अगर एसी फ्लो करती है, ठीक है, एसी करंट फ्लो करता है तो क्या होगा? Option A entire current passes through the core of conductor, बिल्कुल गलत है, एसी तो कभी पास ही नहीं करता। Portion of the conductor near the surface carry more current in comparison to the core, ये बिल्कुल सही है। क्यों? एसी जब पास करेंगे तो क्या होगा? स्किन इफेक्ट, और स्किन इफेक्ट मैंने प्लेलिस्ट में पढ़ाया हुआ है, जिसने नहीं पढ़ा वो जाके देख ले। स्किन इफेक्ट से क्या होता है? Portion of the conductor near the surface carry more current as compare to core, तो बी ऑप्शन होगा। Increase in frequency in a transmission line causes, यानी फ्रीक्वेंसी अगर बढ़ेगी, फ्रीक्वेंसी अगर बढ़ेगी तो देखिए फ्रीक्वेंसी बढ़ने से क्या होता है, याद रखना, याद रखना लाइन रेजिस्टेंस बढ़ जाती है, तो ऑप्शन बी आएगा, लाइन रेजिस्टेंस इंक्रीजेस, ठीक है। फ्रीक्वेंसी बढ़ती है, याद रखना फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, ठीक है, रुक जाओ, फ्रीक्वेंसी बढ़ेगी, लाइन रेजिस्टेंस बढ़ेगी, ठीक है। नेक्स्ट है transposition of a line is done in order to reduce. Transposition किस लिए यूज होती है? ट्रांसपोजिशन किस लिए यूज होती है? ट्रांसपोजिशन लाइन अभी पढ़ाऊंगा मैं आगे transmission डिस्ट्रीब्यूशन में, जैसा मैं ट्रांसपोजिशन पढ़ाऊंगा ना ऐसा किसी ने नहीं पढ़ाया होगा, दिमाग में छप जाएगा अभी, याद रख लो। ट्रांसपोजिशन क्या करता है हमारे पास, डिस्टर्बेंसेस को रिड्यूस करता है कम्युनिकेशन लाइन पे, कम्युनिकेशन डिस्टर्बेंसेस को रिड्यूस करता है, ठीक है। अब कहाँ पे option communication disturbances, option C सही, ठीक है। Which of the following is neglected while analysing a short transmission line. जब भी शॉर्ट transmission लाइन को बनाते हैं, ठीक है, तो क्या निग्लेक्ट करते हैं शॉर्ट लाइन में, एसएल में, शॉर्ट transmission लाइन में क्या निग्लेक्ट करते हैं? Shunt, shunt admittance, admittance neglect हो जाती है, ठीक है। टाइप्स ऑफ transmission लाइन मैंने प्लेलिस्ट में पढ़ा रखी है, जाके देख लें। तो शंट एडमिटेंस निग्लेक्ट हो जाती हैं, ठीक है, ये आएगा ऑप्शन ए, ठीक है। नेक्स्ट है phenomena of rise in the receiving end voltage of an open circuit और लाइटली लोडेड transmission लाइन क्या होता है? जब भी कभी रिसीविंग एंड वोल्टेज बढ़ जाती है, रिसीविंग एंड वोल्टेज ग्रेटर होती है सेंडिंग एंड वोल्टेज से, उसको क्या बोलते हैं? फेरांटी इफेक्ट, ठीक है, सी ऑप्शन सही, ठीक है। Series capacitor is use in a transmission line. भाई सीरीज कैपेसिटर जो यूज होता है transmission लाइन में वो कंपनसेट करने के लिए होता है वोल्टेज ड्रॉप को, ठीक है, ये याद रखना, ठीक है। किस लिए यूज होता है सीरीज कैपेसिटर? वोल्टेज ड्रॉप को कंपनसेट करने के लिए, ये बिल्कुल है, ठीक है, ए ऑप्शन आएगा राइट आंसर, ठीक है।
नेक्स्ट है material commonly used for the sheaths of underground cable, यानी कि अंडरग्राउंड केबल की, अंडरग्राउंड केबल की शीथ बनाने के लिए कौन सा मटेरियल यूज होता है? तो भाई याद रखना लेड, ठीक है। अंडरग्राउंड केबल की शीथ किससे बनती है? लेड से, ठीक है। अभी अंडरग्राउंड केबल आगे पढ़ेंगे, ऐसा पढ़ाऊंगा दिमाग में छप जाएगा। अभी याद रख लो किससे बनती है, लेड से, ऑप्शन बी, ठीक है। ये अभी छोड़ दो न्यूमेरिकल, न्यूमेरिकल के लिए मैं अलग क्लास लिया करूंगा, न्यूमेरिकल के लिए अलग क्लास, ठीक है, न्यूमेरिकल के लिए अलग क्लास लिया करूंगा बोर्ड पे, ठीक है। अभी थ्योरेटिकल एमसीक्यूज पे ध्यान दो, ठीक है। ये रहा skin effect in a conductor is proportional to, ठीक है, स्किन इफेक्ट कंडक्टर में किसके प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है, किसके प्रोपोर्शनल होता है? डायामीटर के स्क्वायर के। किसके प्रोपोर्शनल होता है? डी, यानी कि डायामीटर के स्क्वायर के। तो ऑप्शन कहाँ पे है डायामीटर का स्क्वायर ढूंढो, सी ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट है भाई कंपेयर्ड विद the solid, पहले ध्यान से इस क्वेश्चन को पढ़ो। Compared with the solid conductor of same radius, corona appear on a stranded conductor, on a stranded conductor lower voltage because stranding. ये बोल रहा है कि सॉलिड कंडक्टर के मुकाबले कोरोना स्ट्रैंडेड कंडक्टर पे ही जल्दी क्यों हो जाता है? क्योंकि स्ट्रैंडेड कंडक्टर क्या करता है, रेडिय-, small radius, small radius surface produce करता है। स्ट्रैंडेड, स्ट्रैंडेड कंडक्टर क्या करता है, स्मॉल रेडियस सरफेस प्रोड्यूस करता है। यार एक second, small radius surface produce करता है, तो ऑप्शन क्या आएगा, डी, ठीक है। ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं यूपीपीसीएल में, चेक कर लेना चाहे, ऐसे घुमाए फिराए, ठीक है। वो जमाना गया, रट्टा मारो, ठीक है, और पास हो जो, कंसेप्ट बहुत ज़रूरी है। Which of the following distribution system is preferred for good economic, good efficiency and high economy? तो भाई गुड एफिशिएंसी, गुड अच्छी एफिशिएंसी यानी हाई एफिशिएंसी को किससे डिनोट करते हैं, नीटा को। तो लिख दिया हाई एफिशिएंसी के लिए कौन सा डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम यूज होता है? सिंगल फेज टू वायर कभी नहीं यूज होता, टू फेज थ्री वायर भी नहीं यूज होता, थ्री फेज थ्री वायर तो transmission के लिए यूज होता है। ये किस लिए यूज होता है? ये, ये यूज होता है transmission के लिए, ठीक है। बट यहाँ पे बात हो रही है डिस्ट्रीब्यूशन के लिए, ठीक है। और डिस्ट्रीब्यूशन में कौन सा यूज होगा? डिस्ट्रीब्यूशन में कौन सा? थ्री फेज फोर वायर, ठीक है।
सबसे इंपॉर्टेंट रोज़ पढ़ा रहा हूँ। In a transmission line cross arms are made up of, cross arm किससे बनी होती हैं? क्रॉस आर्म बनी होती है भाई स्टील से। किससे? क्रॉस आर्म, हम्म, क्रॉस आर्म बनी होती हैं स्टील से। तो ऑप्शन कहाँ है स्टील का? सी। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको ये mcq सीरीज़ पसंद आ रही है तो मैं फिर हर बार 5-6 लेक्चर लेने के बाद mcq में भी आऊँगा। ठीक है, तो थैंक्स भाई, सब्सक्राइब करो, लाइक करो, आपका चैनल है और इस चैनल को आगे बढ़ाओ ताकि दुनिया को भी पता चले कि यार एक चैनल uppcl का भी आ गया है। ठीक है, बाकी जो चैनल है वो सबके लिए है, ये चैनल फुली डेलीगेटेड है फॉर uppcl। Thank you.